आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। अगर किसी एक स्टॉक में हैवीली निवेश किया तो हो सकता है नुकसान उठाना पड़े। अगर ट्रेडिंग करते हैं तो 20% से ज्यादा कैपिटल मत लगाइए और स्टॉक मार्केट में कम से कम तीन साल का होराइजन रखिए अच्छा रिटर्न लेने के लिए। हम यहां पर बात करेंगे Vodafone Idea की। क्या आगे ये एक मल्टी बैगर बन सकता है? अभी छह रुपए के आसपास चल रहा है Vodafone Idea का स्टॉक। क्या है लेटेस्ट खबर और क्या है टेक्निकल व्यू? long term के लिए अच्छा व्यू बन रहा है इसका। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। देखिए, क्या यहां से टेलीकॉम सेक्टर ग्रो कर पाएगा? दो चीजें यहां पर क्लियर दिखा रहे हैं कि जो ये लो एंट्री वाले मोबाइल आएंगे, अब मोबाइल स्पेसिफिकली जो आपको फोर जी का बेनिफिट देंगे, इन मोबाइल का स्पेसिफिक व्यू जो बन के आता है वो एक अच्छा प्रोपोजिशन लेके आएगा कंपनीज के लिए जो टू जी को फोर जी में माइग्रेट करेगा। तो इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि आगे टेक्नोलॉजी यहां पर हेल्प करेगी आगे ग्रोथ की दृष्टि से। टेलीकॉम सेक्टर में स्टे इन्वेस्टेड और यहां पर अपने टेलीकॉम सेक्टर में भी पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर रखिए। प्लान भी बहुत अच्छे आ रहे हैं, सारी रात आप इंटरनेट ब्राउज कर सकते हैं Vodafone Idea के थ्रू। अब यहां पर क्या एफ आई आई इन्वेस्ट करेंगे? देखिए, फंडिंग का अप्रूवल उनका चल रहा है डिस्कशन यहां पर। अगर भारत, भारत से बाहर की कंपनीज जो कि इंश्योरेंस कंपनीज हैं या पेंशन फंड्स हैं वो फंडिंग करेंगे तो ये अच्छी तरह से ऊपर जाने की कोशिश करेगा। यहां से डेप्ट के रेफरेंस में देखा जाए अभी इनकी इंटरेस्ट कॉस्ट बहुत ज्यादा है, तो डेप्ट को इक्विटी में भी कन्वर्ट करने का एक प्रोविजन है जो आगे चलकर इसको long term के लिए इंटरेस्ट कॉस्ट कम कर देगा और यहां पर कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो ये एक प्रपोजिशन का डिस्कशन चल रहा है। अभी यहां पर भारती एयरटेल ने क्लियर कर दिया है कि they will not shy away from increasing the price. तो यहां पर देखिए, और साथ ही साथ में अगर हम बात करें, इन्होंने कहा है कि जो उनको बीस हजार करोड़ की फंडिंग चल रही है उसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ये फोर जी को बढ़ाने में और साथ में ए आर पी यू को इंक्रीज करने के लिए लेंगे। एक स्लाइट बैड न्यूज है, नितिन सोनी जी ने फिच रेटिंग के अकॉर्डिंगली एनालिसिस करके बताया है कि पचास से सत्तर मिलियन सब्सक्राइबर आगे आने वाले बारह महीने में इसमें से डिक्रीज होंगे और ये दोनों के लिए जियो और भारती एयरटेल के लिए सब्सक्राइबर बढ़ाने का अपॉर्चुनिटी है। अनलेस अनटिल यहां पर IDEA कुछ इनोवेटिव एंड डिसरप्टिव करे मार्केट में। और क्या हो सकता है वो, उसके लिए सिंपल बात है कि यहां पर वोडाफोन और IDEA अपने कस्टमर को रिटेन करके रखे और साथ ही साथ में जो इनका एजीआर कैलकुलेशन है अगर वो किसी तरह से रिकैलकुलेशन की शुरुआत करे तो सबसे ज्यादा Vodafone Idea को फायदा मिलेगा। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन को इंस्ट्रक्शन मिले हैं फ्रॉम सोर्सेज कि ये दोबारा से इसको रिकंसिडर किया जाए ताकि एजीआर कैलकुलेशन के थ्रू यहां पर कुछ रियायत मिल सके। टेलीकॉम इंडस्ट्री आगे आने वाले समय में यहां पर सितंबर थर्ड को एक बड़ी कॉन्क्लेव होगी जिसमें सारे के सारे बड़े लोग, अगर आप Vodafone Idea की बात करें, रविंद्र ठक्कर जी, भारती एयरटेल के जो सीईओ हैं साउथ इंडिया एशिया रेफरेंस में गोपाल विट्टल जी, और साथ ही साथ में जियोकॉम के मैथ्यू ओमनम, ये सारे के सारे लोग यहां पर इसमें एड्रेस करेंगे। आरएसआई एक मनी सेवर टेक्निक है जो आपको हमेशा अपने पोर्टफोलियो में रखनी चाहिए। आज करीब 27 करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं IDEA के और ऑलमोस्ट फ्लैट बंद हुआ है छह रुपए दस पैसे पर। और अगर आप इसका आरएसआई का वैल्यू देखा जाए तो ये काफी स्टेबल हो चुका है यहाँ पर सुपर ट्रेंड की दृष्टि से। सात रुपए बयालीस पैसे का लेवल जैसे ही तोड़ेगा, पहला लेवल इसका ग्यारह रुपए का होगा। आरएसआई भी यहां पर अब अप मूव दिखाने लगा है, न्यूट्रल जोन में है 40 के आसपास, तो आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड करके रख सकते हैं। यहाँ पर ये बेचने का टाइम नहीं है, वैल्यू बाय है, फेयर वैल्यू रेंज है यहाँ पर, इसलिए आपके लिए अच्छा सौदा बनेगा। चैनल का फायदा जरूर ध्यान रखिए और प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। अगर आप हमारी पेड सर्विस चाहते हैं तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।